प्राइम टाइम में आपका स्वागत करता हूं आज हम लोग बहुत ही एक महत्पून जो विशय है जिस पे दो साल से पूरा देश जो है जानकारी घटा कर रहा है जानना चाहता है पूरी देश पूरा देश इतना उत्साहित है लोग बहुत ही उत्साहित है और वो जानना चाहते है कि आखिर कटप पाने बहुबली को क्यो या इसके पीछे पारिवारिक रंजिष्थी जैसा कि जाच में पता चल रहा है या इसके पीछे कोई साचिष्थी रवीज जी मैं आपको बता देना चाहूंगा आपकी जानकारे के लिए कि जो कटपपा ने जो बहुआ वली की हत्या की और ये करी तकरीबन दो साल पहले हुआ था और पिछले सरकार में इसकी जाच नहीं की गई थी लेकिन हमने इसकी निस्पक जाच करवाई है माननी मुद लिए करते थे ये बात आपको माननी पड़ेगी अगर दिखे अगर आपको पता है कि मली की हत्या जो ये उसे पाकिस्तान के कहीं से हाथ है तो जीट को आफीसिल कीजिए आपे के मोधी जी तो कहते थे कि आप छपपनिज का सीन्हाइव और नहीं टरते हैं पाकिस्तान से अगर उना लगता है कि कटपक हैं बहु बली की हत्तिया में पाकिस्तान का हाथ है तो इस चीज को सारवजनी कीजिए यह कुंसी बात हुए हमें देश की समविधान पे अटूट विश्वास है और इस चीज को हम कभी गलत इस्तमाल नहीं करते हैं समविधान का हम इस पे अट पूरी होती है उसके हमारे पास सबूत है और उस चीज को हम लाएंगे बिल्कुल और पाकिस्तान को करारा जवाब दिया जाएगा बार बार हमने निंदा की है पाकिस्तान के और फिर करते हैं कि हमने करारा जवाब देंगे जी बिल्कुल सक्त सक्त कारवाई करेंगे उनके खिलाफ आपकी तो आप लोगों की जो पॉलिटीशन से उनका तो पुराना ये जुमला रहता है कि जाँ चल रही है तो आप लोग जाँ किजिए मैं खुद बहुबली मुवी देख के आता हूं और पता करके आता हूं कि कटप पाने बहुबली को क्यों मारा और आप भी साथ मेरा वीडियो लाइक जरूर कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट तो कीजिए ही कीजिए मैं रवीश कुमार आप से फिर से